शेयर मार्केट में निविश करने वालों के बीच आज कल एक खास वर्ड का ट्रेंग चल रहा है वो है टीपीन टीपीन के लेकर काफी निविश को के अंदर काफी सारा सवाल भारा पर्म परा है जिसका जबाब लेकर आज मैं इस वीडियो के मद्दम से सभी को बताने वाला हूँ और सबसे इंपोर्टेंट निविश यह है कि टीपीन की जो मेंडेटरी थी वो अभी फिलहाल खत्म है फिर से इसे लागू किया जाएगा बट कब लागू किया जाएगा यह अभी क्लियर नहीं है अगले आदेश तक इसे भी सस्पेंड किया गया है तो आज के इस वीडियो में टीपीन से रिलिटेट जो भी आपकी समस्या है वो सारी समस्या इस वीडियो के मादम से मैं शॉल्व करने वाला हूँ जैसे कि आप tip in के मतलब क्या होता है tip in क्या है इसके यूज क्या है इसके फाइदे क्या है या फिर tip in आप generate कैसे कर सकते हैं दोस्तों यदि आपको लूटा जा रहा है discount brokerage के name पे तो link हमने description में दे रखा link पे click करके limit account token कराईए और यहाँ पे ट्रेडिंग कीजिए यहाँ पे ट्रेडिंग के लिए आपको delivery एकदम फ्री है जबकि इंट्राडे के लिए 20 रुक्या पर order लगता है कोई भी hidden charge नहीं है और साथी साथ high level recommendation भी provide किये जाते हैं हमारे country की एक खास पहस्चान है जब भी कोई चोड़ी डेकैती या high level की fraud होती है उसके बाद ही हमारे यहां सारी जांच agency उसके पीछे पड़ती है और फिर inquiry वेटती है और उससे गहन सोच विचार करने के बाद में एक rule and regulation फिर बनाई जाती है ऐसा ही सेम प्रोसेस टीपिन के साथ भी हुआ है टीपिन अस्तित्वे में आया तब जब काड़ी ने फोड किया हुआ था power of attorney का यूज करके और वही power of attorney का गलत यूज ना हो इसके कारण ही टीपिन जेनरेट किया गया है तो इस लिहाज से जिन्होंने अपने डिमिट एकाउंट power of attorney का फॉर्म नहीं भरा डिमिट एकाउंट में उन सभी निविशकों के लिए टीपिन मेंडेटरी है सेल करने के लिए अपने डिमिट एकाउंट से जो भी सेर उन्होंने बाइक करके रखा हुआ है चाहे वो बाई delivery के order हो या फिर margin के हो दोनों में ही आपको सेल करने के लिए टीपिन की आवशकता होगी बट ये अभी इसमें आपको छूट मिल गया है अभी ये जो mandatory है उसे खतम कर दिया गया है लेकिन future में ये फिर से लागू होगा अगले आदेश तक इसे अभी रोक लगाया गया है इसलिए आपको ज्यादा अभी टेंसल लेने की जरूरत नहीं है बट समय रहते आपको इसके बाड़े में पूरी जनकारी होनी चाहिए और टीपिन आप generate कैसे करनेंगे ये भी मैं बताने वाला हूँ तो ये सब आप देख लीजे और फ्यूजर के लिए सेव करके इसे रख लीजे जितने भी डिमेट एकाउंट होते हैं वो या तो एनसडियल या फिर सीडियसल के अंडर आते हैं और ये दोनों ही निवेशकोप के मुबाइल और इमेल पे टीपिन लागू होने से पहले ही सेंड कर दिये थे यदि आपको टीपिन नहीं मिला है तो कोई दिकत नहीं है आप इसे regenerate कर सकते हैं जब मनकर तब इसे बदल सकते हैं जनरेट कर सकते हैं जितने भी डिमेट अकाउंट होते हैं वो या तो एनसडियल या फिर सीडियसल के अंडर आते हैं और ये दोनों ही निवेशकोप के मुबाइल और इमेल पे टीपिन लागू होने से पहले ही सेंड कर दिये थे तो कोई दिकत अहीं है आप इसे रिजेनरेट कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं मान करें तब इसे बदाज सकते हैं जेनरेट कर सकते हैं जब आप चेंज टीपिंग करते हैं तो यहां से आपको यह कि बीओ आइडी मांगता है दी ये आपका सोलर डिजिट का डिमेट अकाउंट नंबर आता है जो कि आप अपने डिमेट अकाउंट का प्रोफाइल खोलिएगा जिस ब्रोकर में भी आप ट्रेडिंग करते हैं तो वहां से आपका 16 डिजिट का डिमिट अकाउंट नमर मिल जाएगा वह यहां पर इंटर करने उसके बाद में आपका प्रेंट नमर इंटर करना इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है उसके बाद में एक OTP आपको मुबाइल पर जाएगा वह OTP आपको यहां पर इंटर करना है और फिर आपको निव पीन यहां से आपको मिल जाएगा इसी प्रकार यदि आप T-PIN जेनरेट करना चाहते हैं तो इसके लिए भी वही प्रोसेस है बियो आईडि यानि कि सोलर डिजिट का अपना डिमिट अकाउंट नमबर डालने हैं नेक्स्ट पर क्लिक किजिएगा एक OTP जाएगा और उसके बाद फिर आपको वही नया T-PIN आपको मिल जाएगा कुछ लोगों के यह भी सवाल है कि BIO Code कहां से निकाले और यह क्या होता है तो BIO Code 11 Đूजिट का आपका डिमिट अकाउंट नमबर राता है यह हो सकता है आपका क्लाइंट कोड और ID कोड को मिलाकर यह बनाया जाता है तो आप नॉर्मली अपने ब्रोकर के प्रोफाइल में जाईएगा तो वहां से आपको ये टिमिट अकाउंट नमबर मिल जाएगा सुला डिजिट का राता है उमीद करता हूँ टीपिन से रिलेटेड जो भी आपके सवाल थे वो सभी सॉल्व हो चुके होंगे और आपको मालूम हो गया होगा टीपिन के बाड़े में और इसके क्या यूज है साथ ही साथ चब ही ये टीपिन फिर से लागू होगा तब आप इसे भाली भाती यूज कर पाएंगे जिनरेट कर पाएंगे चेंज कर पाएंगे दोस्तों लाश्ट में मैं आप सबसे यही गुजारिस करूंगा यदि आपको कोई भी समस्या हो सेर मार्केट से रिलेटेड या फिर डिमिट इकाउन से रिलेटेड तो हमारे WhatsApp नमबर के आप समपर कर सकते हैं कभी भी या फिर हमने description में link दे रखा है group में समलित हुई है वहाँ पर डेली निवेशकों के बीच में समस्याओं का समाधान होते रहता है वहाँ से भी आप अपना समस्या डाल सकते हैं solution पास सकते हैं या फिर solution किसी और को देश सकते हैं तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में और यदि वीडियो पसंद आया होता आप सबसे request है like कीजिए share कीजिए comment कीजिए और चैनल को subscribe करना ना बुलिए